ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं करक राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 अगस्त से 31 अगस्त तक के आपकी राशी के महाराशी फल्ग के बारे में कि आपके लिए 24 अगस्त से 31 अगस्त क का समय किस प्रकार रहने वाला हैं किनकिन चीजों से इनको फायदा होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा विजिनिस और वेपार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत पपॉण जानकारी हम आपको देंगे इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अन्त तक पूरा देखें बिलकुल भी इसे वीडियो को आप मिशना करें क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुती महत पपॉण रहने वाली हैं दोस्तों वीडियो को आपके शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान शुरू देव के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट से बोक्ष में जैश शुरू देव अवश लिकें जिससे भगवान शुरू देव का शिरवादा पुशिदे प्राप्त हो सके चड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए 21 अगस्त से 31 अगस्त तक का यह महत्पपोने समय दोस्तों यह समय आप अपने वहवार तथा म्रदु भासिता द्वारा खराब संबंदों को सुधार ने में सफल रहेंगे आपकी सकारात्मक सोच जैसे भाग्य की अपेक्षा कर्म पर विश्वास करना आपके लिए श्वाबाविक ही उत्तम परिस्तितियां उत्पन करेगी घर में कोई धर्मिक आयोजन भी हो सकता है दोस्तों यह समय पिछले कुछ समय से चली आ रही बादाओं को दूर करने में आप सफल रहेंगे जिससे आप में आत्म संतुष्टी का भाववी रहेगा राजनितिक वे सामाजिक गतिविदियों में विसेस योगदान रहेगा एक खास मुकाम भी आपको इस समय हासिल होगा समय मान वे प्रतिश्टा वर्दक है धर्म कर्म वे आध्यत्मिक कार्रो के प्रती रुची रहेगी वे विसे धर वे दुनियादारी के बीच बहतरीन संतुलन बना कर रखेंगे दोस्तो यह समय उधार दिये हुए किसी पैसे का कुछ हिस्सा आपको वापस मिल सकता है अपनी दिन चरिया को विविस्तित रखते हुए अपनी विसेस प्रतिबा को जागरित करने में समय व्यातित होगा विसेस कर ग्रहनियां स्वैम को साबित करने में सफल रहेंगी विध्यार्तियों को अपनी परिक्षा में सफल ताहसिल होगी बड़े वुजुर्गों का इसने और आशिरवाद आप पर सदे बना रहेगा किसी जवतमंद मित्र की मदद करने से मन में खुसी रहेगी दोस्तो अपने उसुलों वे सिद्दान्तों के साथ किसी भी तरह का समझोता ना करना आपको मजबूत बना कर रहेगा दोस्तो यह समे अपनी समझबूज वे बुद्धी मता के दवारा अपने कारों को सुचारों रूप से संपन करने में आप सफल रहेंगे कार को योजनाबद तरीके से करना आपको विसेश सफलता प्रदान करेगा घर में मित्रो या महमानों का आगमन होगा तथा सभी सदस्य आप से मेल जोल का लुप्त उठाएंगे दोस्तो साती सात इस समय कभी कभी आपका मन मोजी स्वभाब दूसरों के लिए परिशानी का कारण बन सकता है घर में परिवारिक सदस्यों के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर गलत फहमी उत्पन हो सकती है जिसकी वज़े से किसी बहरी व्यक्ती का हस्त छेप हो सकता है दोस्तो यह समय ध्यान रखिए कि कोई अपना ही नजदी की मित्र दोका या फिर ठगी कर सकता है युवा वर्ग की अपने केरियर के प्रती लापरवाही भविश्य के लिए नुकसान दैक रहेगी इसलिए सावधानी रखना आपके लिए अतियावशक है दोस्तो यह समय किसी नजदी की मित्र की नकारात्मक गती विदी से आपको आगात या फिर धक्का लग सकता है गाड़ी या मकान संबंदित कागजाद आप बहुती समाल कर रखें दोस्तो कभी कभी किसी विशेस विशे को गहराई से जानने की एक्छा आपको अपने लक्षे से भटका सकती है थोड़ा सावधान रहें परंतु जादा आत्मकेंद्रित होने से इसका नकारत्मक असर आपके व्यक्तिकत तथा परिवारिक जीवन पर पढ़ सकता है किसी धार्मिक उतसव में गरत फहमी की वज़े से किसी के साथ कहा सुनी हो सकती है इसलिए अपने वहवार को सैयमित बना कर रखना आपके लिए अति आवशक है दोस्तो यह समय अपने भाई भेनों के साथ संबंद मधुर बना कर रखें क्योंकि किसी प्रकार की कहा सुनी हो सकती है विद्यार्तियों का ध्यान अपनी पढ़ाई से बटक कर व्यर्थ के कारों में लग सकता है जिससे कोर्स पूरा करने में दिक्कत आ सकती है विद्यार्ति लोग अपनी पढ़ाई के प्रती किसी प्रकार का समझोता ना करें अन्यता रिजल्ट खराब हो सकता है अपने स्वयभाब को सहज वे संतुलित बना कर रखें क्योंकि गुस्से से परस्तितियां और अधिक बिगर सकती हैं कानुनी काम में भी आप ना उल्जें साफधान रहें दोस्तो बात करें लव लाइफ के नजरिये से तो यह समय पती पतनी के बीच एहम का टकराव हो सकता है परन्तु समय रहते आप नकारत्मक परस्तियों को काबू में पा लेंगे जिससे पती पतनी में नजदी कियां बढ़ेंगी विवा संबंदित कारों में व्यस्तता भी बनी रहेगी दोस्तो साथ साथ अत्यादिक व्यस्तता के कारण परिवार पर आप ध्यान नहीं दे पाएंगे परन्तु जीवन साती का सयोग परिवारिक वातावरण को उचित बना कर रखेगा पती पत्नी के आपसी संबंद अच्छे रहेंगे प्रेम संबंदों में भी प्रेगड़त आएगी दोस्तो बात अगर आपके वेवशाय और केरियर की करें तो इस समय आपकी कोई ऐसी बात उजागर हो सकती है जिससे आप गोपनिय रखना चाते थे वेवशाय के कार रहें अभी लंबित ही रहेंगे नौकरी पेसा लोगों को भी आफिस से संबंदित कोई भी नजदी की यात्रा करनी पड़ सकती है जिससे आपको अधिक लाब पहुँश सकता है नौकरी में अपने टारगेट को पाने में आपको कामिया भी भी हासिल होगी दोस्तो किसी के साथ शाजेदारी करते समय नुकसान फायदे की इस्तितियों पर भी अवश से विचार विमर्स करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो साथी साथ इस समय किसी प्रिक्टार की विवसाई के परतीस परदा में आपकी हार हो सकती है परन्तु इस तनाव को आप अपने उपर हावी होने ना दें तता धहरे पूरवक अपने अन्य कारों के परती समर्पित रहें अवश्य ही आपको सफलता प्राप्त होगी नौकरी में प्रमोशन या फिर ट्रांसफर के आपके लिए योग बन रहे हैं दोस्तो यह समय कर्यचित्र में कारों के बीच बीच में कुछ रुकावटे आ सकती हैं जिनकी वज़े से ओडर आदी पूरा करने में विलंब हो सकता है करमचारियों की गतिविद्यों को आप नजर अंदाज ना करें वे लोग किसी प्रकार की राजनिती उत्पन कर सकते हैं सावधान रहें दोस्तों साथी साथ यह समय मसीनरी वे तेल सम्मंदित व्यवसाय भरपूर मुनाफे कमाने की इस्तिती में हैं इसलिए पूरा ध्यान अपने काम पर ही केंदिरित रखें परन्तों हर काम में पेपर सम्मंदित कारों को पूरी तरह व्यवस्तित रखना आपके लिए अति आवशक है किसी प्रकार की इंक्वारी आदी बैठ सकती हैं सावधान रहें दोस्तों साति साथ खान पान से सम्मंदित व्यवसाय धीरे धीरे व्यवस्तित होंगे अपने काम के क्वालिटी में और अधिक सुधार लाने की आपको आवशकता है जो आपके लिए बहुती फैदेबंद साबित होगा दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय आपका स्वास्थ उत्तम रहेगा किसी प्रकार की चिंता आप ना करें वाहन या मसीन सम्मंदित उपकरणों का सावधानी पूरुवक आप उपियोग करें क्योंकि किसी प्रकार की चोट या फिर एक्सिडेंट की आसं का बन रही है दोस्तों साथी साथ यूरे इंफेक्शन जैसी समस्या उत्पन हो सकती है तरल प्रधार्तों का अधिक से अधिक आप शेवन करें गलत क्वान दखान पान की वज़य से गैस वे खराब होने plaisirि 같습니다 अधिक से अधिक से अधिक शेवन मिलाएं जो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा